स्वागत है आपका आ, मेरे चैनल Desi Musafir पे। मैं हूं sachingidnavar और आज हम बात करेंगे कि एक साधारण इंसान एक SUV कैसे खरीद सकता है। तो आ, बहुत लोगों ने पहले के मेरे वीडियो में आ, ये सवाल पूछा, लैंडिंग प्राइस पूछा, एक्स शोरूम प्राइस पूछा, कैसे हम पैसे बचा सकते हैं उसके बारे में पूछा। तो आज इसके बारे में हम बहुत ही डिटेल में बात करेंगे। पहली बार आ, कोई भी गाड़ी, कोई भी SUV खरीदने से पहले आपको पहले अपना बजट फिक्स करना है। आ, एक बार आपने अपना बजट फिक्स किया है, उसके हिसाब से आप अलग अलग मॉडल्स का टेस्ट राइड कर सकते हैं, उसका कोटेशन लेके आ सकते हैं। तो आ, पहले फंडामेंटल मैं आपको बताना चाहता हूँ, एक्स शोरूम प्राइस का क्या मतलब होता है। एक्स शोरूम प्राइस गाड़ी की कीमत नहीं होती है। एक्स शोरूम प्राइस जो डीलर डीलर का जो पैसा है उसको एक्स शोरूम प्राइस बोलते हैं। तो उसके अलावा चार पांच और कंपोनेंट जुड़ जाते हैं जो सब मिला के On road price बन जाता है। तो ये सारे कौन से कॉस्ट है? फर्स्ट है एक्स शोरूम प्राइस, उसमें आप जोड़िए आर टी ओ चार्जेस, उसमें जोड़िए Insurance, उसमें जोड़िए टैक्स कलेक्टेड एट सोर्स, उसको बोलते हैं टी सी एस, और हैंडलिंग चार्जेस। तो ये सब मिला के जब उसका फाइनल प्राइस जो होता है उसको बोलते हैं On road price. तो क्योंकि मैंने अभी ही SUV खरीदा है तो मैं उसके बारे में आपको आज संक्षेप में बताऊंगा। तो ये गाड़ी मुझे पड़ी टोटल जो डीलर से कोटेशन जो आया था वो कोटेशन था सत्रह लाख दस हजार रुपए, पर आ, मुझे एक्चुअली गाड़ी पड़ी सोलह लाख पचास हजार। तो कम से कम मैंने साठ हजार रुपए इसमें बचाए। तो मैंने क्या किया, <clears throat> पहली बात, मैंने सारे जो डीलर्स थे Hyundai के आ, उनके पास मैं गया और उनसे अनुरोध किया कि Insurance मैं खुद करूंगा और आपसे मुझे Insurance नहीं चाहिए। एक डीलर इस बात के लिए उन्होंने सहमत हो गए और हमने कार बुकिंग, मैंने पच्चीस हज़ार रुपये उनको पहला चेक दे दिया और कार बुक किया। बुक करते वक्त उन्होंने मुझे बताया कि Hyundai Creta आपको कम से कम तीन महीने के लिए, हाँ जी नब्बे दिन के लिए आपको रुकना पड़ेगा, पर मुझे गाड़ी बीस दिन में मिल गया। तो आ, डीलर्स बहुत आपको बोलेंगे कि वेटिंग पीरियड है, ये है, बट डिलीवरी कम से कम मुझे तो बीस दिन में मिल गया। तो दूसरा बात, Insurance अगर आप डीलर से लेते हो तो क्रेटा में उसका कोटेशन मुझे जो मिला था वो था एटी फोर थाउजेंड रुपीज़, वो लोग अगर Insurance करते हैं तो। मैंने खुद जब Insurance किया, अलग अलग जगह से मैंने कोटेशन लिया, उसको Analyse किया, कौन से कौन से मुझे कॉम्प्रिहेंसिव Insurance में क्या क्या कवरेज चाहिए, थर्ड पार्टी Insurance कंपलसरी है तीन साल लेने के लिए as per I T O R T O guideline, तो आपको लेना ही पड़ेगा। सो ये सब मिला के मुझे पड़ रहा था forty seven thousand five hundred. So अगर मैं उसको टोटल अमाउंट में माइनस करता हूँ तो अराउंड पैंतीस हज़ार रुपये मैंने उसमें बचत कर ली सिर्फ Insurance में। दूसरी बात, मटेरियल हैंडलिंग चार्जेस में आप कुछ नहीं कर सकते हो, तीन हज़ार आपको देने पड़ेंगे। जो टैक्स कलेक्टेड एट सोर्स है वो है पंद्रह हज़ार रुपये, तो उसमें भी आप कुछ नहीं कर सकते हो। तो अगर आप ये सब मोटा मोटा मिलाया जाए तो आपको ये पड़ेगा around sixteen lakh sixty thousand. So उसमें क्या हुआ कि मेरा जो रेसिडेंस है वो म्युनिसिपल कॉरपोरेशन से थोड़ा बाहर है, तो उसके लिए जो नॉर्मली डीलर बीस से पच्चीस हज़ार रुपये जो चार्ज करता है, जो उनको गवर्नमेंट को देना पड़ता है, तो वो उस चार्जेस से मैं बच गया। इसीलिए मेरा ये कॉस्ट, टोटल कॉस्टिंग ये साढ़े सोलह लाख में पड़ गया। तो ये कॉस्ट कितना होता है? ये होता है two percent of the ex showroom price. अगर आपका एक्स शोरूम प्राइस पंद्रह लाख रुपए है तो आपको तीस हज़ार भरने पड़ेंगे आपके म्युनिसिपल कॉरपोरेशन को, तो उनसे वो रिसीट लेके आपको वो आर टी ओ में सबमिट करना पड़ेगा। तो वो कॉस्ट भी मेरा बच गया क्योंकि मैं सिटी लिमिट से थोड़ा बाहर हूँ। तो आप भी अपना सिटी लिमिट्स के आ, अपना जो घर है वो कौन से लिमिट में पड़ता है वो चेक कीजिए, ताकि आप भी ये पैसे बचा सके। तो ये रहा गाड़ी के स्टैंड पॉइंट से ये सारे चीज़ें आपको इसको इसके बारे में आपको ख्याल रखना पड़ेगा। दूसरा है कि हम मिडिल क्लास लोग हैं तो पूरे पैसे तो बैंक में नहीं होंगे, सत्रह लाख रुपए देना बहुत मुश्किल होगा एक मिडिल क्लास नौकरी पेशा इंसान के लिए, तो ऑब्वियसली हम लोन लेंगे, तो उसके लिए आपको उसमें भी पैसे आप बचा सकते हो।
आप नेशनलाइज्ड बैंक्स और प्राइवेट सेक्टर बैंक से आप कोटेशन लीजिए। कोटेशन मतलब बेसिकली आप उनसे पूछिए कि उनका बैंक का रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है। वो आपको मिलेगा एट पॉइंट नाइन परसेंट से लेके nine point four five percent तक इसका वेरिएंस होगा। कुछ लोग एट पॉइंट नाइन चार्ज करेंगे, कुछ लोग maximum nine point four five charge करेंगे व्हीकल लोन के लिए। तो अगर आप ये डिफरेंस भी अगर कैलकुलेट करें एक साढ़े चौदह लाख लोन पे, तो आपके कम से कम पैंतीस हज़ार रुपये तक तो आराम से सेव हो जाएंगे सिर्फ इंटरेस्ट इंटरेस्ट में। सो, एक बार आप सारे आप एक आप, आप बैंक सेलेक्ट कर लीजिए जो सबसे लोएस्ट इंटरेस्ट रेट दे रहा है, उसमें सारे डॉक्यूमेंट सबमिट कर लीजिए। वो आपका सिबिल स्कोर और आपको कितना एलिजिबिलिटी है वो चेक करेंगे। उसके बेसिस पे वो आपको बताएंगे कि वो कितना amount of ex showroom price आपको वो पैसे लोन में देंगे। तो अगर आपका सिबिल रेटिंग बहुत ही पॉजिटिव है, वेरी गुड है, मान लीजिए आठ सौ पॉइंट है सिबिल रेटिंग या साढ़े सात सौ से ऊपर है, तो बैंक्स आपको ninety five percent of the ex showroom price आपको लोन देगा। तो अगर मैं मेरा एग्जांपल दूं तो मेरा एक्स शोरूम प्राइस गाड़ी क्रेटा का, मेरा मतलब क्रेटा का, वो पड़ रहा था मुझे fifteen lakh thirty four thousand, उसका नाइन्टी फाइव परसेंट मतलब fourteen lakh fifty seven thousand bank ने मुझे लोन दिया। बाकी का पैसा मुझे फाइव परसेंट जो डाउन जो डाउन पेमेंट में वो एक कंपोनेंट जुड़ गया। डाउन पेमेंट के बारे में हम थोड़ी देर के बाद बात करेंगे। उसके पहले जब आपका लोन सैंक्शन हो गया, अप्रूव हो गया, तो जो वो बैंक का जो रिप्रेजेंटेटिव है, आप उससे दरख्वास्त कीजिए कि आपको क्रेडिट मैनेजर क्रेडिट मैनेजर से आपको बात करनी है और आपको इंटरेस्ट रेट के बारे में डिस्कस करना है। तो आप बिल्कुल क्रेडिट मैनेजर से बात कीजिए। कम से कम आपका पॉइंट वन परसेंट तक और इंटरेस्ट रेट कम हो सकता है जो उन्होंने आपको दिया है। तो मान लीजिए किसी बैंक ने आपको नाइन परसेंट दिया है तो आपको एट पॉइंट नाइन परसेंट तक उनके हाथ में वो अथॉरिटी होता है जो वो कम कर सकते हैं। सो, उससे आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट सेविंग होगा। इवन गाड़ी खरीदने से पहले ही आप वो पॉइंट वन परसेंट कैलकुलेट करेंगे तो वो काफ़ी अच्छा रकम हो जाएगा। कम से कम एक सेवन इयर्स सात साल के टेन्योर में मेरे हिसाब से अराउंड बारह तेरह हज़ार रुपये बच जाएंगे आपके इंटरेस्ट में।
सो, ये रहा <clears throat> interest, bank rate of interest. Next processing charges. कुछ बैंक पॉइंट फाइव परसेंट से लेके वन परसेंट तक प्रोसेसिंग चार्जेस लेते हैं। अगर आप उसमें भी बार्गेन करोगे तो पॉइंट टू फाइव परसेंट तक भी आपका प्रोसेसिंग चार्जेस कम किया जा सकता है। वहां भी आपका पॉइंट टू फाइव से point point seven five percent बच जाएगा, तो ये भी आप कर सकते हैं। अब आते हैं डाउन पेमेंट। बहुत लोगों ने मुझे पूछा है कि क्रेटा ऑप्शनल मॉडल के लिए डाउन पेमेंट मैंने कितना दिया। सो, पहला जो फाइव परसेंट डिफरेंस अमाउंट मुझे भरना था तो वो आ, करीबन अराउंड सेवेंटी सिक्स थाउजेंड वो डिफरेंस अमाउंट होता है। नाइन्टी फाइव परसेंट बैंक से एक्स शोरूम का और फाइव परसेंट मेरे तरफ से, so that is seventy six thousand. उसमें जोड़िए Insurance. Insurance पड़ रहा था मुझे आ, मुझे पड़ा जो forty seven thousand five hundred. So मोटा मोटी हम लेते हैं फिफ्टी अगर थाउजेंड पड़े तो fifty plus seventy six thousand, so वो पड़, वो टोटल अमाउंट होता है one lakh twenty six thousand. इसमें आप आर टी ओ चार्जेस जोड़िए, जो आर टी ओ चार्जेस है वो है sixty nine thousand. For comfort calculation के लिए मैं सेवेंटी गिन लेता हूँ, तो one twenty three plus seventy तो ये होता है वन नाइन्टी थ्री। सो एक लाख नाइन्टी थ्री थाउजेंड आपका डाउन पेमेंट हुआ। इसमें जोड़िए पंद्रह हजार टी सी एस, जो टैक्स कलेक्टेड एट सोर्स, वो पंद्रह हजार चार सौ है एग्जैक्ट, हम पंद्रह हजार कंसिडर करते हैं। तो वन नाइन्टी थ्री में आप पंद्रह और जोड़ दीजिए तो ये पड़ता है आपको दो लाख आठ हज़ार। और उसमें जोड़िए तीन हज़ार मटेरियल हैंडलिंग चार्जेस, जो जो ये अमाउंट जाता है एक्चुअली डीलर को। सो टोटल पड़ेगा दो लाख ग्यारह हज़ार आपका डाउन पेमेंट पड़ेगा। इसमें फर्दर अगर आप बोले कि गुंजाइश इसमें और कम होने के लिए, तो फिर आपको आपका अगर क्रेडिट रेटिंग बहुत ही बढ़िया हो, मान लीजिए आठ सौ से ऊपर हो, तो हो सकता है कुछ बैंक आपको hundred percent ex showroom price दे दे। तो वो फाइव परसेंट का पैसा आपका अगर बच जाता है तो आप मान लीजिए सेवेंटी सिक्स थाउजेंड आप दो लाख दो लाख दस हज़ार हम कंफर्ट के लिए पकड़ते हैं, तो उसमें अगर आप सेवेंटी सिक्स माइनस करते हो तो ये पड़ेगा एक लाख चालीस हज़ार में डाउन पेमेंट में आप एक SUV खरीद सकते हैं। तो मेरे हिसाब से ये बहुत ही बढ़िया डील है। जो लोग क्रेटा या कोई भी SUV खरीदना चाहता है, सो बेसिक कैलकुलेशन तो यही रहेगा, आप कोई भी प्रोडक्ट लीजिए उसमें यही अप्लाई होगा। तो ये ग्राउंड रूल मैंने आपको समझाया है। तो उम्मीद करता हूँ कि ये आपके परचेज में आपको बहुत हेल्प होगा। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया, इंफॉर्मेटिव लगा, तो प्लीज़ वो नीचे डिस्क्रिप्शन में सब्सक्राइब बटन आप प्लीज़ दबाइए और उसके बाजू में एक बेल का आइकन आएगा, उसको आप क्लिक कीजिए ताकि आगे मेरे जो भी चैनल में वीडियोस अपलोड होंगे उसका नोटिफिकेशन आपको आ जाए। धन्यवाद, Jai Hind.